Welcome everyone, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज का वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है जो कि अपनी मैथ की तैयारी में एक बेसिक लेवल तक पहुंच चुके हैं और उनको एक लेवल ऊपर जाना है, एडवांस लेवल तक उनको जाना है। साथ ही साथ उनको इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, उन्होंने बेसिक क्वेश्चंस तो कर लिए हैं लेकिन इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम सीजीएल को निकाल सकें। आज जो मैं आपको बुक बताऊंगा, अगर वो बुक आप अच्छे से कंप्लीट कर लोगे, बहुत ही छोटी सी बुक है, ज़्यादा टाइम भी आपको उसमें नहीं लगेगा। अगर आप उसको अच्छे से कंप्लीट कर लोगे दो तीन बार तो आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हम एग्जाम CLEAR कर सकते हैं और कोई भी नया क्वेश्चन आएगा उसको भी हम आराम से सॉल्व कर सकते हैं, इतना आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। लेकिन इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है कि किसको तो ये बुक लेनी चाहिए और किसको नहीं। अगर आप नहीं वाली कैटेगरी में आते हो तो आप वीडियो को यहीं पर छोड़कर जा सकते हो। वो मैं आपको बताऊंगा कि किसको ये बुक लेनी चाहिए और किसको नहीं लेनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बुक का नाम बता देता हूँ। इस बुक का नाम है competition mathematics bilingual by ABHINAY Sharma. जी हाँ, ये ABHINAY SHARMA की बुक है। उन्होंने पहली बुक 2017 में निकाली थी, 2017 में, और अब निकाली है 2022 में। मैं भी काफ़ी टाइम से वेट कर रहा था कि कोई ABHINAY SHARMA की बुक मिले, क्योंकि मेरे सबसे फेवरेट टीचर हैं ABHINAY SHARMA। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि किसके लिए ये बुक ज़रूरी है और किसके लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। इसके बाद में हम इस बुक को डिटेल में रिव्यू करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि किसको ये बुक लेनी चाहिए। तो देखिए, पॉइंट वाइज मैं बात करता हूं। सबसे पहले हम देखते हैं पॉइंट नंबर वन, वो सारे बच्चे जो कि बेसिक से कुछ क्वेश्चंस को, काफ़ी सारे क्वेश्चंस को कर सकते हैं, साथ ही साथ वो एक्स मानकर क्वेश्चंस को आराम से कर सकते हों और उनके कॉन्सेप्ट अच्छे से CLEAR हों, वो बच्चे इस बुक को ज़रूर लें। इसके बाद में सेकंड पॉइंट, वे सारे बच्चे जिन्होंने किरण पब्लिकेशन की जो मोटी वाली बुक आती है या फिर राकेश यादव की जो मोटी वाली बुक आती है तिरसौ प्लस, उसको एक या दो बार कर लिया है, वो इस बुक को ज़रूर लें, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे नए क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। साथ ही साथ किरण पब्लिकेशन के भी छांटे हुए क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे। इसके बाद में पॉइंट नंबर थ्री, वे सारे बच्चे जो कि ABHINAY SHARMA से किसी भी माध्यम से पढ़ रहे हैं, यूट्यूब से या फिर और कोई माध्यम से आप पढ़ रहे हो, तो ये बुक आपको ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि इसके जो सॉल्यूशन है वो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएंगे। पॉइंट नंबर फोर, वे सारे बच्चे जो कि अच्छे सॉल्यूशन चाहते हैं, क्योंकि किरण पब्लिकेशन में आपको पता है कि सारे के सारे जो सॉल्यूशन है वो बिल्कुल बेसिक लेवल से हैं। अगर कोई बच्चा अपनी तैयारी को स्टार्ट कर रहा है, बिगिनर है, तो वो किरण पब्लिकेशन को पढ़ता है, क्योंकि उसमें बिल्कुल बेसिक से आपको बताया हुआ होता है। तो अगर बेसिक आपने कंप्लीट कर लिया है और किरण पब्लिकेशन अच्छे से कर ली है और अच्छे क्वेश्चंस की तलाश में हो, तो आपको ये बुक ज़रूर लेनी चाहिए। अगर आप किरण पब्लिकेशन की मोटी वाली बुक से परेशान हो गए हैं और इतने ज़्यादा आप क्वेश्चंस नहीं कर पा रहे हैं, दस हज़ार बारह हज़ार क्वेश्चन आप करने के लिए आपके पास टाइम नहीं है और आप केवल उनमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना चाहते हैं, जितने भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन हैं उनको नहीं करना चाहते, साथ ही साथ आपको सोल्यूशन भी अच्छे चाहिए, तो आप इस बुक को ज़रूर लेना। इससे आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा क्वेश्चन करने में। नए क्वेश्चन भी आपको बिल्कुल प्रीवियस ईयर से रिलेटेड दे रखे हैं, नए क्वेश्चन भी इररिलेवेंट नहीं है बिल्कुल भी। अब हम चलते हैं पॉइंट नंबर टू पे कि कौन कौन से बच्चों को ये बुक बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए।
वे सारे बच्चे जो कि अपनी प्रिपरेशन को अभी स्टार्ट ही कर रहे हैं, बिगिनर लेवल पे हैं, उनको ये बुक बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए। सेकंड, वे बच्चे जो कि क्वेश्चन को एक्स मान के सोल्व करना चाहते हैं, बिल्कुल बेसिक से सोल्व करना चाहते हैं, उनको ये बुक बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि इस बुक के जो सॉल्यूशन है वो आपके समझ में नहीं आएंगे, सारे ऊपर से जाएंगे। इसमें ट्रिक्स बताई हुई है जिससे कि आप क्वेश्चन को जल्दी कर सकें। थर्ड पॉइंट, अगर आपके मॉक टेस्ट में ठीक ठाक स्कोर नहीं आ रहा है, यानी लगभग आप मान लो कि 70 परसेंटाइल से भी आपकी नीची परसेंटाइल आ रही है, तो आपको ये बुक बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए। पहले आप बेसिक क्वेश्चन में कॉन्फिडेंस डेवलप करो, उसके बाद में नए क्वेश्चन उठाओ। तो अगर आप बिल्कुल नए बच्चे हो, बिगिनर बच्चे हो, तो आप वीडियो को यहीं पर छोड़ के जा सकते हो। अब हम आगे बात करेंगे इस बुक के कंप्लीट रिव्यू के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले आपको कवर दिख रहा होगा, इसमें आपको ये लिखा हुआ है कि complete competitive mathematics bilingual arithmetic plus advance, दोनों आपको इसमें मिलेगी। अभिनय सर की गाइडेंस में ये बुक बनाई हुई है। इसके बाद में आपको इसके कंटेंट मिलेंगे। तो देखो, सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट ऑफ नंबर दिया हुआ है, इसमें सभी क्वेश्चंस को कॉन्सेप्ट से बांटा हुआ है, सभी चैप्टर्स को। सबसे पहले जो नंबर के कॉन्सेप्ट सारे चैप्टर में आते हैं वो अलग कर दिया इसने। फिर परसेंटेज का कॉन्सेप्ट अलग कर दिया। परसेंटेज में देखो कौन कौन से टॉपिक किए हैं, percentage, profit loss, discount, simple interest, compound interest, S I C I, instalment, ये सारे जो क्वेश्चन है वो परसेंटेज से इसने इन्होंने किए हुए हैं। इसके बाद में कॉन्सेप्ट ऑफ रेशियो अलग कर दिया, फिर concept of time, concept of advance math अलग है, और concept of data analysis DI ये इन्होंने अलग कर दिया। तो टोटल अगर मैं बात करूं तो 34 चैप्टर इसमें आपको मिलेंगे। इसके बाद में अगर हम आगे चलें तो मैं आपको कोई भी एक चैप्टर दिखाता हूं और उसके सॉल्यूशन मैं दिखाता हूं कि कैसे इसमें सॉल्यूशन दिए हुए हैं। देखिए, प्रॉफिट लॉस का एक क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूं, स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि एक व्यक्ति ने 12 वस्तुएं 12 रुपए में खरीदी, 1.25 रुपए प्रति वस्तु के भाव से बेच दी। इंग्लिश और हिंदी दोनों में है इसमें, और सौदे में उसका प्रतिशत लाभ क्या है। अब देखिए, इसका सॉल्यूशन मैं आपको दिखाता हूं कैसे, कितना शॉर्ट सॉल्यूशन इन्होंने, इन्होंने दिया हुआ है। तो देखिए, एक लाइन में profit percentage is equal to point पच्चीस बटे वन इंटू हंड्रेड, पॉइंट पच्चीस इसका क्या हो गया प्रॉफिट, और नीचे क्या आ गया इसका C P into hundred percentage में बदलने के लिए, और is equal to twenty five percentage. तो ऐसे छोटे छोटे सॉल्यूशन आपको इसमें मिलेंगे। अगर इसी क्वेश्चन को आपको बेसिक से करना हो तो आप कैसे करेंगे, जो कि आपको किरण पब्लिकेशन की जो मोटी वाली बुक आती है, दस हज़ार बारह हज़ार क्वेश्चन जिसमें है, उस बुक में आपको दिया हुआ मिलेगा कि एक वस्तु का क्रय मूल्य आप कैसे ज्ञात करोगे। बारह रुपये में बारह वस्तु का भाग दे दोगे तो एक रुपया आ जाएगा इसका क्रय मूल्य, एक वस्तु का क्रय मूल्य। और एक वस्तु का विक्रय मूल्य इसने दे रखा है वन पॉइंट टू फाइव। तो अगर आप प्रॉफिट परसेंटेज निकालोगे तो उसका एक सूत्र होता है फॉर्मूला, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य अपॉन क्रय मूल्य into hundred, S P minus C P upon C P into hundred. तो वो आप लगाओगे तो यहाँ से आपको प्रॉफिट परसेंटेज मिल जाएगा। तो अगर जो मैंने अभी सॉल्यूशन बताया है वो सॉल्यूशन आपको पहले से नहीं आता है तो आप इस बुक को मत लीजिएगा, और वो सॉल्यूशन अगर आपको पहले से आते हैं, एक्स मान के आपको सॉल्यूशन करना आता है, तो आप इस बुक को ज़रूर लेना, क्योंकि इससे आपको बहुत ही अच्छा कॉन्फिडेंस मिलेगा। इसमें सभी क्वेश्चंस को टाइप वाइज बांटा हुआ है। जैसे पर प्रॉफिट लॉस में अगर बताऊं तो टाइप वन ये आ गया, उसके बाद में टाइप वन में आपको टोटल क्वेश्चन मिलेंगे अट्ठाईस क्वेश्चन। जैसे किरण पब्लिकेशन अगर आपने पढ़ी है तो टाइप वन टाइप टू उसमें कितने कितने क्वेश्चंस थे, पचास सौ ऐसे क्वेश्चन थे, इसमें बीस पच्चीस ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे। टाइप टू में केवल सेवन क्वेश्चन, टाइप थ्री में अगर मैं बताऊं तो बारह क्वेश्चन, लगभग इसमें आपको तीन हज़ार क्वेश्चन मिलेंगे। तो अगर मैं बात करूं कि तीन हज़ार क्वेश्चन में आपको कितना टाइम लगेगा, अगर आप रोजाना दो सौ क्वेश्चन भी करते हो तो आपको केवल पंद्रह दिन लगेंगे इस बुक को कवर करने में, जब आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो। सेकंड टाइम जब आप करोगे तो दस दिन में हो जाएगी। थर्ड टाइम जब आप करोगे तो आप पाँच दिन में पूरी बुक को रिवाइज कर लोगे। तो इस प्रकार से आप मान लो कि एक महीने के अंदर अंदर आप बिल्कुल एक्सपर्ट हो जाओगे, एडवांस लेवल तक पहुंच जाओगे मैथमेटिक्स में। इसमें जो सॉल्यूशंस है वो केवल इंग्लिश में दे रखे हैं आपको, लेकिन मुझे लगता है कि हिंदी मीडियम वाले बच्चे को कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि मैथ में सॉल्यूशन इंग्लिश में हो चाहे हिंदी में हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक्स को तो आपको एक्स ही लिखना पड़ेगा, हिंदी में आप उसको नहीं लिख पाओगे। तो ये था कॉम्पिटिटिव मैथमेटिक्स ABHINAY SHARMA की बुक का रिव्यू। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हो तो आप इस बुक को मत लेना, एडवांस लेवल पे आप पहुंचना चाहते हो और बेसिक लेवल आपका CLEAR है तो आप इस बुक को ज़रूर लेना। इस बुक को करने के बाद में आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस मिलेगा, सेटिस्फेक्शन मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही। आगे भी और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप लास्ट तक देख रहे हैं तो आपका बहुत ही धन्यवाद। Thank you very much for watching.